दोस्तों अगर आप भी Windows 10 को बदलना चाहते हैं, Windows 11 में upgrade करना चाहते हैं, अपडेट करना चाहते हो दोस्तों, तो इस video को पूरा देखते रहिए। यहाँ पर आपको मैं पूरी डिटेल्स के साथ में बताऊंगा कि Windows 11 कैसे किया जाएगा, कैसे डाउनलोड करना पड़ेगा और कैसे अपडेट करना पड़ेगा। अगर आपके computer में अपडेट नहीं हो रहा है तो मैं आपको एक ऐसा बेस्ट ट्रिक बताऊँगा जो Windows माइक्रोसॉफ्ट खुद कहता है कि ये ट्रिक से आप डाउनलोड करिए और आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा दोस्तों। तो आपको सबसे पहले एक सवाल होता है कि आप जब upgrade करोगे Windows 10 से 11 में तो क्या आपके जो भी डेटा होगा वो डिलीट हो जाएगा? कोई भी आपका डेटा डिलीट नहीं होगा, कोई भी यहाँ पर आपका डेटा डिलीट नहीं किया जाएगा, जो भी आपका upgrade हो जाएगा Windows, ठीक है। तो यहाँ पर आपको मैं दिखाता हूँ, सेटिंग में जाता हूँ और यहाँ पर देखो, यहाँ पर मेरा पीसी तो रिक्वायरमेंट के लिए है, बट यहाँ पर अपडेट का ऑप्शन नहीं आया क्योंकि किसी किसी computer में नहीं दिया जा रहा है, ठीक है दोस्तों। तो क्या करना होगा, आपको डायरेक्टली माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में जाना है, वहाँ से डाउनलोड करना है। तो आपको मैं वो भी बताता हूँ कि आपको कैसे डाउनलोड करना है। गूगल पर जाना है, यहाँ पर लिखो Windows 11 download और सिंपल से यहाँ पर ऑफिशियल जो Windows की वेबसाइट है उस पर आपको जाना है। यहाँ पर जाने के बाद में आपको जो फर्स्ट लिंक आपको दिख रही है उसको आपको क्लिक करना है, ठीक है। अगर आपको वहाँ से नहीं हो रहा है तो आपको इससे करना है। अब यहाँ पर देख सकते हो डाउनलोड का बटन दिया गया है, आपको इस पर क्लिक करके यहाँ पर कई सारे डाउनलोड का बटन दिए गए हैं, लेकिन जो फर्स्ट बटन है वही आपको उस पर क्लिक करके आपको डाउनलोड करना है, Windows 11 installer download करना है, ठीक है। तो इसे डाउनलोड पर क्लिक करते हैं और ये डाउनलोड क्यों नहीं हो रहा है, हो जा डाउनलोड, हो गया डाउनलोड, ठीक है। अब आपको इस पर सिंपल से क्लिक करके और यस पर क्लिक कर देना है। तो इस पर मैंने क्लिक कर दिया। अब उसके बाद मैं यस पर क्लिक कर देता हूँ। अब मैंने यस पे क्लिक कर दिया, अरे इमेज ओपन हो गया। ओपन करने के बाद में यहाँ पर देख सकते हो इसे एग्रीमेंट कर लेना है, एक्सपेक्ट कर लेना है, जो भी इनकी टर्म्स एंड कंडीशन है आपको सारी चीज़ें इसमें दिख जाएंगी, सारी चीज़ें आपको सारी डिटेल्स हैं। तो आपको सिंपल से इसे एक्सपेक्ट करना है और आगे बढ़ना है। यहाँ पर देख सकते हो डाउनलोडिंग शुरू हो गया है। ये लगभग में आपका डेटा पाँच जी बी का डेटा आपको यहाँ पर होना चाहिए, पाँच जी बी से कम डेटा नहीं हो, क्योंकि मेरा चार जी बी का डेटा वाईफाई का ले गया। उसके बाद में आ, मैंने मोबाइल का डेटा से ऑन चालू किया तो बाद में मतलब आपका पाँच जी बी जी बी से डेटा कम नहीं होना चाहिए। और यहाँ पर ये डाउनलोडिंग होने लगा है। यहाँ पे कोई मतलब नहीं, आपका यहाँ पर इंस्टॉलर से डाउनलोड हो जाएगा, इससे कोई लेना देना नहीं है। और दोस्तों आपको इस बात का ज़रूर ध्यान रखना कि आपका लैपटॉप या computer आपका स्लीप पर नहीं जाना चाहिए, क्योंकि अगर आपका स्लीप पर जाएगा तो फिर से कनेक्शन आउट हो जाएगा। और इसलिए आपको ध्यान में रखते हुए, और जहाँ पर चार्जिंग, अगर आपका लैपटॉप है तो चार्जिंग ज़रूर लगा देना है, क्योंकि ये बैटरी भी डाउन नहीं होनी चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हो मेरा कंप्लीट हो चुका है। अगर आप रीस्टार्ट नहीं क्लिक करते हो तो ऑटोमेटिक 20 मिनट के बाद में रीस्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आप रात में इसे करना चाहते हो तो रात में ऑटोमेटिक डाउनलोड पे लगा दो, डाउनलोड होकर ऑटोमेटिक सुबह आपको Windows 11 मिल जाएगा। तो अगर आप मैनुअल भी करना चाहते हो तो मैनुअल भी आप कर सकते हो।
और यहाँ पर फ्रेंड्स मेरा रिस्टार्ट हो गया है और इसमें काफ़ी ज़्यादा थोड़ा सा टाइम लग सकता है, लगभग में आधे से एक घंटे के बीच में, लेकिन यहाँ पर मेरा तो 20 मिनट में हो गया, क्योंकि पता नहीं क्यों, क्योंकि इसमें बता, बताया जाता है कि 30 मिनट से कम नहीं लगेगा, लेकिन ये काफ़ी जल्दी हो गया। यहाँ पर अपडेटिंग यहाँ पर देख सकते हो तीन परसेंट हो गया है। और कंप्यूटर को ऑन रखना ये बार बार कहा जाता है, इसमें भी कहा जाता है। तो मैं रखता हूँ अपने कंप्यूटर को ऑन और आगे बढ़ता हूँ कि आगे क्या आएगा ऑप्शंस आपके लिए। तो बहुत ही खूबसूरत म्यूजिक के साथ ये मेरा कंप्यूटर ऑन हो चुका है और यहाँ पर अपना पासवर्ड डालकर इसे ऑन कर लेना है। तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ और यहाँ पर आ चुका है इस तरह का, जब हम कोई कंप्यूटर को इंस्टॉल करते हैं तो इस तरह का ऑप्शंस आता है। तो यहाँ पर कीबोर्ड की लाइट जल चुकी है, मतलब कीबोर्ड अब काम करने लगेगा। और क्या है कि थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा यहाँ पर भी आपको लमसम पाँच मिनट तक, या फिर हो सकता है आपका बहुत ही जल्दी हो जाए। और यहाँ पर थोड़ी ही देर में मेरा Windows को बदल दिया गया और यहाँ पर मेरे सामने दिख गया। यहाँ पर देख सकते हो कई सारे फीचर दिए गए और जो आ, नीचे का बार बटन था वो काफ़ी ज़्यादा चेंज कर दिया गया, काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट लुक कर दिया गया है। और यहाँ पर फ्रेंड मैं बताऊँ, यहाँ पर मैंने चलाने के बाद में ये वीडियो बना रहा हूँ, तो यहाँ पर क्या है कि अब चलता काफ़ी तेज़ है, मतलब पहले जो स्पीड थी उससे काफ़ी ज़्यादा फीचर भी नए आ गए, काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव हो गया है और काफ़ी ज़्यादा तेज़ चल रहा है, मतलब पहले से काफ़ी ज़्यादा तेज़ चलता है कंप्यूटर मेरा। और क्या है कि अब अच्छा भी चलाने में भी अच्छा लगता है और इसका जो लुक है वो काफ़ी ज़्यादा थोड़ा दिन समझने में लगेगा, लेकिन इसमें कई सारे फीचर दे दिए गए हैं जिससे अब काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगने लगा है। जैसे कि यहाँ पर सेटिंग के कई सारे सेटिंग कर दिए गए हैं और कई सारे शॉर्टकट दे दिए गए हैं। तो शॉर्टकट की वजह से काफ़ी ज़्यादा ये कंप्यूटर अब बहुत ही Windows 11 जो है वो काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत और काफ़ी ज़्यादा एडवांस बन गया है। क्योंकि मैंने एक दो घंटे लगातार चलाया, काफ़ी ज़्यादा मुझे अच्छा लगा, इसलिए आप भी अपडेट कर लीजिए। मैं आपको लिंक दे दूंगा जहां से आपको इंस्टॉलर download करना है।
दोस्तों।
ये अगर आप हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और अब हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि हम इसी तरीके के नॉलेज वीडियो आपके लिए लाते रहते हैं। और इस वीडियो को अपने पास अपने दोस्तों के पास शेयर करिए, उनको भी पता चल पाए Windows 11 download करें।